बहुत बेइज्जत होके Pakistan हुआ बाहर।
जी।
ये कैसा सा कप्तान है बाबर?
क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम शो यूट्यूब चैनल।
अरे भैया आजकल तो वो भी सदमे में वो असली इंसान जो है वो भी वीडियो नहीं डाल रहा आप यहाँ पे मिमिक्री कर रहे हैं।
आपने मैच जीता, थक थक के मैच जीता है। आप आप मेरी बात सुनिए, ये कैसा कप्तान है जी, मर मर के आप जी आखिरी मैच जीत रहे हैं, इंडिया चला गया Super 8 में। आप Super 8 के आपको तो स्पेलिंग भी नहीं आते, वो इंडिया बोलते हैं ना, वो तो इंडिया बोलते हैं ना।
इंडिया इंडिया बोल। अच्छा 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 हाँ पता नहीं वो तो उनका अजीब सा है वो विराट को भी विराट बोलते हैं विराट।
हाँ, आपने जी गैरी क्रिस्टन कोच रखा है, लगता है सिर्फ इंग्लिश सिखाने के लिए आपने रखा है ना, बैटिंग है ना बॉलिंग है ना फील्डिंग है, वो लगता है ऊपर वाले के भरोसे रखा है।
अजीब ये आ, आप ज्यादा दुखी लग रहे हैं मेरे को Pakistan की टीम से ज्यादा यहाँ पे मतलब अंदर से निकल रहा है।
<laughs> नहीं पता क्या है, देखो होता ही है कि इंडिया Pakistan हम बोलते थे ग्रेटेस्ट राइवलरी है, चैंपियन, बैटल ऑफ चैंपियंस है, ये वो है।
हाँ जी हाँ जी जी। हाँ।
यार ये ऐसी इतनी बेकार टीम है कि ग्रेटेस्ट राइवलरी रही नहीं ना अब।
ग्रेटेस्ट राइवलरी बस रही है।
क्यों कहें? नहीं नहीं आप बताइए, नहीं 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 पहले आप बताओ, ये है
अब अब अगर देखिए पा, Pakistan का ग्रेटेस्ट राइवलरी है तो है आप मानो या ना मानो लेकिन जिम्बाब्वे जिम्बाब्वे वाले मानते हैं कि उनकी बहुत तगड़ी राइवलरी है।
पर ये ऐसी टीम वो है, हम जिम करेक्ट नहीं,
हाँ तो Pakistan के साथ राइवलरी मेंटेन करने की बात है। अब Pakistan इंडिया के साथ रखी है जिम्बाब्वे के साथ रखी है अब उनके ऊपर है। मैं तो कह रहा हूं एक राइवलरी और बन गई यूएसए के साथ भी।
मैं बस Zimbabwe versus Pakistan, USA versus Pakistan को ग्रेटेस्ट राइवलरी बोल रहा हूं अब।
अब तो जी एवर हो गया ये एशेज के ऊपर है ये ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड से भी ऊपर चला गया इंडिया वर्सेस Pakistan से भी ऊपर चला गया।
पर ये ऐसी वैसी क्रिकेट खेल रहे थे Pakistan वाले, मतलब मजा ही नहीं आया यार। हाँ एंटरटेनमेंट फुल रहा।
यार आप एंटरटेनमेंट की बात कर रहे हो आप कह रहे हो ऐसी क्रिकेट खेल रहे थे।
हम्म
Babar Azam से अभी ये मैच जीत गए आखिर में जाते जाते वहां पे भी हारने लगे थे आखिरी मोमेंट पे जीत गए भाई साहब एक आधा चौका छक्का चिपक गया तो इसीलिए करके जीत गए वरना ये मैच भी हारते हुए जाते।
हम्म हाँ यार वो, अरे वो जो क्या है लंबू दो दो डिम्पल वाला, उसी ने तो जिताया है।
शाहीन अफरीदी मैं वही कह रहा हूं कि भाई वो मैन ऑफ द मैच बन गया आखिर में जाके मतलब इनके सारे बॉलर जो है वो अच्छा कर रहे थे ओवरऑल नीचे आके।
हम्म हाँ नहीं डेफिनेटली उनके बॉलरों ने बहुत अच्छी बॉलिंग की है, बैटिंग की है।
तो भाई इस आदमी से जब पूछा गया ये जो कप्तान अपने आप को बोल रहा है Babar Azam ये इससे इंसान से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया मैच के बाद कि भाई गलती कहां हो गई Pakistan की टीम की इतनी खराब हालत कैसे हो गई कहे जी हमारी एज ए टीम गलती है पंद्रह के पंद्रह जो लोग हैं वो अच्छा क्रिकेट नहीं खेल रहे थे तो फिर इस करके हमारी गलती है।
हम्म हम्म डेफिनेटली
भाई मान लेना तेरे तेरे सारे मैन ऑफ द मैच जो बन रहे हैं वो सारे बॉलर बन रहे हैं है ना।
डेफिनेटली डेफिनेटली
अच्छी परफॉर्मेंस जो अभी तक रही है कि चाहे इंडिया को फंसाना हो चाहे यूएसए को फंसाना हो वो बॉलर्स ने ही गेम बना के दी थी। भाई बैट्समैन जो जितने थे उन लोग ने अपना गंदा काम करा था उन लोग ने बैटिंग नहीं करी थी।
भाई साहब,
तो भाई मेरे भाई जो बाबर है जो कप्तान है मैं उम्मीद रखता हूं एक कॉमन सेंस की कि तू बोल बैटिंग हमारी थ्रू आउट नहीं चली बॉलर्स ने बहुत अच्छा काम करा। नहीं इसने भाई ने सबको लपेट दिया कि अकेले हम गाली क्यों खाएं?
कुल मिला के कुल मिला के बाबर ने रिजवान लगाए अपनी टीम के। अच्छा अब याद ये आया मुझे, मैं यही बोलने लगा था, मकसद क्लियर है बाबर और रिजवान का।
कैसी बातें कर रहे हो?
अरे सुन तो लो क्या मकसद है। हम ओपनिंग करने जाएंगे, ठीक है, पार्टनरशिप जमाएंगे, बेहतरीन स्लो,
हाँ। हाँ।
अच्छा हाँ हाँ, ये ये मकसद ये मकसद हो सकता है इन लोग का।
प्रेशर बिल्ड करेंगे, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी हो गई, ठीक है, पिच को माथा चूम के अपना आउट, उसके बाद सारी टीम पंजाब दे अंदर दिना दिन दा।
हाँ भाई साहब, आपने जो बात कही है ना, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वो बात कर रहे थे।
अच्छा जी, हम्म,
उन्होंने पता क्या करा ब्लेम में कि पहले तो बोला पंद्रह के पंद्रह गंदे थे।
अच्छा,
अच्छा, उनकी कैप्टनसी के ऊपर पूछा कि भाई कैप्टनसी आपकी अच्छी नहीं है, आपको बदल दिया जाएगा।
हम्म हम्म,
उनका डिसीजन है जी, मैंने तो मांगी नहीं थी कैप्टनसी, तो उन्होंने दे दी तो मैंने ले ली।
डेफिनेटली डेफिनेटली।
इनसे बोला गया कि आपकी कैप्टनसी अच्छी नहीं थी, भाई मान के तैयार नहीं, सवाल का जवाब ही नहीं दे रहा कि मेरी कैप्टनसी खराब थी, कुछ तो एक्नॉलेज करता, वो भी छोड़ दो।
अरे भाई
उसके बाद कह रहा है कि हमारा जो मिडिल ऑर्डर है उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं करा है।
हाँ,
अच्छा, मतलब आप जो टॉप ऑर्डर में आके सौ के जो स्ट्राइक रेट पे खेल रहे हो, वहां पे बीस बीस तीस तीस रन बना के जा रहे हो, वो सब सही है, लेकिन मिडिल ऑर्डर बर्बाद था।
अरे यार वो जो एक,
जो थोड़ी इंटेंट दिखाने की, भाई इंटेंट तो आपने भी नहीं दिखाई ना, आप भी तो बस खूंटा गाड़ के ऐसे खड़े हुए थे कि हर बॉल आए ब्लॉक कर दो।
अरे मनचंदा साहब जो वो एक मैरी गो राउंड भी तो <laughs> लेके गए हुए आजम खान।
कौन सा गद्दाफी स्टेडियम के बाहर जो चौक है,
नहीं वो भी है, मैंने आज मैरी गो राउंड बोला है।
मैरी गो राउंड।
और यार झूला झूलने नहीं जाते थे, इतना बड़ा वो झूला होता था, वो सब बंदों को लेके ऐसे घूमता था वो मैरी गो राउंड, तो वो भी तो लेके गए थे उसको
हाँ नहीं, मैं मैं समझ गया, मैं समझ गया, वो नाम बताओ ना
आजम। <laughs> भाई सबसे ज्यादा देखो जो है एक एक टैलेंट, मैं टैलेंट उसको मानता हूं जो जहां भी जाए वो अच्छी अच्छी चीजें एक्सप्लोर करे।
भाई ले उसे
आजम ने सारे बर्गर जॉइंट एक्सप्लोर किया, हमारे भाई होके आए भी चैन और प्रशांत न्यूयॉर्क, उन्होंने देखा कि बर्गर खा रहा था एक्स्ट्रा चीज के साथ।
भाई
इफ्तिखार चाचा मैच से पहले एक रात पहले टाइम स्क्वायर पे फोटो खींचा रहे फैंस के साथ।
भाई वो तो इनकी टीम की जितनी भी हालत है वो तो आप खुद ही सोच लो, पच्चीस पच्चीस डॉलर में जो ये बाद में फैंस की मीट एंड ग्रीट कर रहे थे, भाई पच्चीस डॉलर की औकात है तुम्हारी, है कि पच्चीस डॉलर की औकात है तुम्हारी कि कोई भी आए कोई भी जाए फोटो लेके जाए, इतने सा रेट रख लिया तुमने अपना।
हाय बेचारे,
भाई इससे मतलब इतनी कौन सी गरीबी आई है भाई, यूएस जाके मतलब हर बारी पैसे ही मांगने होते हैं यार तुमने।
हाय बड़ा तरस आता है यार।
कभी सरकार चले जाती है माई बाप पैसा दे दो, कभी क्रिकेटर चले जाते हैं वहां पे अपने फैन से बोलते हैं पैसा दे दो हम फोटो दे देंगे।
एंड ऑफ the day हाथ ही जोड़ने हैं ना।
हाँ मतलब इस चक्कर में ही हारे होंगे यूएस के आगे भी, कोई बहुत बड़ा लोन होगा भाई, कुछ करना होगा, यही यही कोई तकलीफ होगी।
नहीं देखो एंड में तो हम यही कहेंगे जी जो हुआ वो अच्छा तो नहीं हुआ, ग्रेटेस्ट राइवलरी तब कहना ये नहीं कह सकते।
लेकिन ये आदमी ये ये आदमी लेकिन कैप्टनसी के हिसाब का तो मेरे को नहीं दिख रहा है।
नहीं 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 नहीं,
और ये मतलब इतनी ऑलरेडी बातें हो चुकी हैं, टीम में बंटवारे हो रखे हैं, ग्रुप्स बने हुए हैं, पॉलिटिक्स हो रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है, मतलब इतने सबके बाद भी अगर ये इंसान अभी बना बैठा है वहां पे कह रहा है जी वापस जाएंगे, कुछ करेंगे, बातचीत करेंगे, हमसे अगर वो पूछेंगे तो हम बता देंगे भाई क्या दिक्कत हुई है, वरना तो कौन सा कोई मतलब आपको ऐसे देखना है कि चिंतन मनन करना हो।
हम्म, डेफिनेटली डेफिनेटली, वरना तो नहीं, डेफिनेटली बिल्कुल।
अच्छा ये भी एक बात बीच में आ रही थी कि Babar Azam के साथ चार पांच लोग और हैं जो अभी वापस Pakistan नहीं जा रहे हैं, ये ये हॉलिडे के लिए जा रहे हैं, अभी यूके जा रहे हैं अपने।
क्या नहीं, जा भी नहीं पाएंगे। ओ ये सो मच स्ट्रेस यार।
एब्सोल्युटली, तो ये लोग पहले हॉलिडे करने जा रहे हैं, इनकी भाड़ में जाए क्रिकेट, इनकी भाड़ में जाए टीम, ये मतलब इतना वो करते रहते हैं Pakistan Pakistan.
यार वो बेचारा हार हार के थक गया है, इसीलिए उसको वेकेशन चाहिए।
तो आजम खान क्यों जा रहा है साथ में, वो वो कौन सा थका है?
ओ यार शेफ नहीं लेके जा।
यार सॉरी, मतलब
यार आमिर और इमाद की भी नाम आ रहे हैं कि ये लोग भी जा रहे हैं। चलो इन्होंने काम करा, मैं क्या चलो आमिर ने मैन ऑफ द मैच भी ले लिया रमीज राजा से।
यार एक साथ में कुक हलवाई भी तो जाता ही है।
एक तो रमीज राजा बोलते हैं इसको टीम में नहीं होना चाहिए, अगले को मैन ऑफ द मैच देना पड़ गया आमिर को ही।
हाँ यार, पैसों के लिए करना पड़ता है।
करना पड़ता तो यही तो बात है ना, पैसे के लिए ये अपना ईमान बेच के बैठे हुए हैं। हिम्मत होती तो वहां पे उस टाइम माइक छोड़ के चले जाते। मैं टेंटेड क्रिकेटर्स से बात नहीं करता। हमारे उसमें शो में आए थे जब रमीज राजा 2023 क्रिकेट वर्ल्ड कप से पहले जब हमारे कॉन्क्लेव में आए थे, उन्होंने कहा था टेंटेड क्रिकेटर्स की कोई जगह नहीं है जी क्रिकेट के अंदर।
अच्छा हम्म हम्म
अब जाके बैठ के उससे बात कर रहे हैं कि कैसा फील हो रहा है, आपने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है।
चलो रमीज भाई की जॉब है, एटलीस्ट वो तो अपना जॉब बखूबी अच्छी तरीके से कर रहे हैं as compare to Pakistan cricket team.
लेकिन और बाकी इनके जितने एक्सपर्ट्स हैं ना भाई, इन्होंने जो अलग अलग टीवी शोज पे बोल रहे हैं वो तो अपनी जगह है, बाकी जो ट्वीट्स पे बोल रहे हैं, पहले तो मेरे को ये बताओ इतनी इंग्लिश लिख कौन रहा है?
Hmm Gary Kirsten कुछ तो काम करे वो।
तो बोली तो बोली तो जान ही रही है इनसे जब इनसे बोलने की बारी आती है, लेकिन जब ट्वीट पे लिखने की बारी होती है भाई साहब ऐसे लिख रहे होते हैं कि एकदम भाई साहब एट एट वो क्या होते हैं बैंड्स आइल्ट्स के, सॉरी आइलेट्स, उस तरफ आइलेट्स बोलते हैं।
हाँ एकदम शूशा। अच्छा ओ my God, आईलेट्स, ठीक है।
हाँ कमरान अकमल कह रहे हैं it is really very disappointing and Kamran इंग्लिश में जी बाकायदा,
कोई ट्वीट? बोलो जी। Kamran Akmal कह रहे हैं इंग्लिश में। भाई साहब गूगल ट्रांसलेट में पता लग गया चीज क्या है।
चलो कोई नहीं, मैं कह रहा हूं कि कमरान अकमल कह it is really very disappointing and sad that Pakistani team could not reach to the super eight, but it is also a bitter fact.
hmm Hmm बिटर खटास, हाँ एडजेक्टिव्स एंड ऑल, या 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 या
Bitter fact है मतलब ऐसे नहीं, मतलब ऐसे वो भी डाल रहे हैं थोड़े से, मतलब मुहावरे टाइप के। It is a bitter fact that Pakistan team played below the average cricket. Now it's time to rectify the problems.
हम्म अच्छा कि सर आप पे अब अब आपके हवाले।
Mohsin Naqvi sir, Mohsin Naqvi sir, आप आप पीसीबी पीसीबी संभाल रहे हैं, आप, आप ही देखें, आप ही देखें बाकी।
हम्म तो कुल मिला के पीसीबी की बीसी हो रखी है जी, आपको पता ही है, ठीक ही है। मतलब बीसी मतलब बहुत ज्यादा कॉमेडी, बहुत कॉमेडी।
हाँ जी मैं समझ गया, मैं मैं समझ गया जी।
<laughs>
बाकी अहमद शहजाद जो है ये भी कह रहे हैं the deserving team is through to super eight round, if you are depending on Ireland to defeat someone you seriously don't deserve to qualify.
hmm
Don't think even कुदरत का निजाम works for those who are not deserving और ready to improve. All eyes on PCB chairman now. इसके अलावा ये तो ये तो देखिए जो शोज में बोल रहे हैं वो लंबी लंबी रैंट कर रहे हैं, वो अपनी जगह है, वो दुख निकल रहा है, दुख थोड़ा यहां भी निकल रहा है।
बिल्कुल, हाँ जी,
शोएब अख्तर साहब तो कुछ कह ही नहीं रहे, सांप सूंघ गए उनको। वो कह रहे हैं Pakistan world cup journey is over.
क्या कहते हैं?
क्योंकि मुझे याद है दो तीन दिन पहले उनका यूट्यूब पे वीडियो आया था कि देखिए अभी अपने कंधे मत झुकाएं, अभी आप सारी उम्मीदें ना छोड़ें, अभी भी Pakistan जो है आगे जा सकता है।
हम्म नहीं अब ना, अब उन्होंने एक टेम्पलेट तैयार कर दिया है, I am very disappointed, ठीक है, Pakistan टीम इज ओवर, ये दो लाइनें हैं उन्होंने अब बोलनी बोलनी होती है, मैंने देख लिया अब।
हाँ और बाकी हफीज साहब जो हैं जो ये कह रहे हैं कि dilemma of Pakistan cricket, higher officials take credit not responsibility.
हम्म अच्छा
कह रहे हैं कि जी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं लेगा ऊपर बैठ के, यहां पे सिर्फ क्रेडिट खाने बैठे।
ना ना ना,
और उसके अलावा टीम के लिए बेस्ट ट्वीट करा इन्होंने, कुर्बानी के जानवर हाजिर हों, हैशटैग पाकिस्तानी क्रिकेट।
हाँ जी हाँ जी बताइए। ओ ये तो सैवेज है
ये तो जी बिल्कुल सैवेज हो गया कि एकदम बकरीद से पहले उन्होंने जो बात करी है कि कुर्बानी के जानवर हाजिर हों, तो अब उनको कुर्बान किया जाएगा, इनको क्या किया जाएगा, हलाल हलाल किया जाएगा, क्या किया जाएगा भाई?
बिल्कुल। जी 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 बाकी वक्त बता देगा।
ये तो पाक... अच्छा आधे तो जा ही नहीं रहे ना, वो कह रहे हैं यू घूमी घूमी जा रहे हैं जी, बहुत वेकेशन बड़ी जरूरी है।
आधे तो घूमी घूमी जा रहे हैं ना यूके।
<laughs>
बाकी आपको क्या लगता है Pakistan Cricket Team का क्या होगा, उनका फ्यूचर क्या लग रहा है, प्लेयर चेंज हो गए, आपको लग रहा है नहीं ये ऐसे ही चलता है, ऐसे ही चलता रहेगा? कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है रमित और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं हूं अभिषेक, स्विच।